दोस्तों अगर आप भी पहले टेस्ट मैच में भारत की जीत से खुश हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों पहले टेस्ट मैच में भारत के खिलाफ मिली बांग्लादेश को शर्मनाक हार, तो भारत से ही मदद की गुहार लगा हिंदू खिलाड़ी liton das ने करी बड़ी मांग और जो कहा वो सुनकर अब rohit kohli भी मदद करने से नहीं कर पाए इनकार। तो दोस्तों आखिरकार ऐसी क्या मदद मांग ली liton das ने भारत से, वो तो आपको वीडियो में दिखाएंगे। और दोस्तों इनका बयान तो सुने बिना आप भी मत जाइएगा कहीं भी। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि rohit sharma और virat kohli ने liton das की मदद कर कर सही किया या फिर गलत, अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों भारत और बांग्लादेश के बीच जिस टेस्ट मुकाबले के जीतने का इंतजार बेसब्री से एक सौ चालीस करोड़ हिंदुस्तानी कर रहे थे, वो दिन आखिरकार बाईस सितंबर का आ ही चुका है। जी हां दोस्तों, बाईस सितंबर दो हज़ार चौबीस को भारतीय टीम ने बांग्लादेश की टीम को दो सौ अस्सी रन से खदेड़कर पहला टेस्ट मैच अपने नाम किया। दरअसल दोस्तों इस टेस्ट मुकाबले में बांग्लादेश की शुरुआत अच्छी थी नहीं और वो इस मैच को जीतने के तलाश में भी नहीं थे और खामियाजा वही हुआ जिसकी उम्मीद सभी ने की थी। दरअसल दोस्तों भारतीय टीम ने इस मुकाबले में पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ छिहत्तर रन बनाए थे, तो जवाब में जब बांग्लादेश की टीम आई तो एक सौ उनचास रन पर ही उनके दस विकेट गिर गए। अब दोस्तों यहां भारत को पहले ही दो सौ पच्चीस रन की बढ़त हासिल हो चुकी थी और अब यहां से मैच फंसता ही चला गया बांग्लादेश के लिए, क्योंकि ऋषभ पंत और शुभमन गिल ने भी यहां शतक जड़कर दूसरी पारी में दो सौ सत्तासी रन के पार स्कोर को पहुंचा दिया था और बांग्लादेश की टीम को टारगेट मिला पांच सौ पंद्रह रन का। अब दोस्तों पांच सौ पंद्रह रन बांग्लादेश के बस में नहीं था बनाना, इसलिए वो बना भी नहीं पाए और दो सौ चौंतीस रन पर ही ढेर हो गए, जिसका खामियाजा ये हुआ कि भारत ने दो सौ अस्सी रन से यह मुकाबला जीतकर करोड़ों हिंदुस्तानियों के दिलों में अपनी जगह को और भी पक्का कर लिया। जी हां दोस्तों, बांग्लादेश की टीम को हराना इसलिए भी जरूरी था क्योंकि हाल फिलहाल में बांग्लादेशियों ने जो हमारे हिंदू भाइयों के साथ बांग्लादेश में हरकत की है वो सही में पूरी दुनिया ने शर्मसार हरकत बताई। और दोस्तों भारतीय टीम का बस एक ही मोटिव था कि किसी भी तरह से बांग्लादेश की टीम को खदेड़ा जाए। लेकिन दोस्तों अब बांग्लादेश के खिलाड़ी जो कि हिंदू हैं और बांग्लादेश की तरफ से खेलते हैं, liton das सामने निकल कर आए, जहां उन्होंने भारत से ही मदद की गुहार लगा डाली। जी हां दोस्तों, यहां पर liton das ने कहा कि मैं नहीं जानता कि भारत में आखिर हमारे बारे में क्या चल रहा है, लेकिन मैं आपको सच बताना चाहता हूं कि बांग्लादेश में सच में जो कुछ भी हुआ वो एक घटना थी और उस घटना को हम सभी को भुला देना चाहिए। हम जानते हैं कि भारत के अंदर काफी आक्रोश है कि हम बांग्लादेशी हिंदुओं के साथ बांग्लादेश में सही बर्ताव नहीं किया जा रहा है, लेकिन मैं भारत से मदद की गुहार करता हूं कि मैं खुद अब अपनी बांग्लादेश की टीम को छोड़कर किसी और टीम में जाना चाहता हूं, क्योंकि मैं भी तंग आ चुका हूं बांग्लादेश के इन हमेशा के ड्रामे से। अब किसी और देश से अपना नेतृत्व करना चाहता हूं। अगर भारत मुझे जगह दे तो मैं खुशी खुशी भारत के लिए भी खेल सकता हूं। तो दोस्तों यहां पर liton das ने बड़ी मदद की गुहार लगाते हुए rohit sharma और virat kohli से ही ऐसी बात कह डाली। बाकी दोस्तों अब आप सभी क्या मानते हैं, क्या liton das जैसे खिलाड़ी जो कि हिंदू हैं और बांग्लादेश में उनके ऊपर अत्याचार किया जाता है, उनको भारत में आकर खेलने की अनुमति देनी चाहिए या फिर नहीं? आपका क्या मानना है, अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। उम्मीद है आपको दिखाई हुई जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब किए बिना कहीं भी मत जाइएगा। मिलेंगे अगली कोई ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।